हैं अधुल हें है अधुल ह篁ट कर आशीर और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आपके पार्टन Dry की पिलिंग्स अप्लिंग्स डिया कैसा रहने वाला है आपके पार्टन शीवाले पार्टन का रिष्ता करनां एक never इनरजी से की करकुराशी के पास्टनर की एनरजी अभी कैसी है और एपरिल मंत में कैसी रहने वाली है। करक्राशी के पार्टनर की एनरजी अभी की क्या है और एपरिल मंथ में कैसी रहने वाली है करक्राशी के पार्टनर की एनरजी करक्राशी के लिए बहुत ही लविंग एनरजी उनके दिख रही है अभी भी ऐसा उने फील हो रहा है कि यस हमारा रिष्टा बहुत अच्छा है और सब कुछ अच्छे से जा रहा है आप दोनों के बीच में बहुत अच्छे रिलेशन्शिप हो सकते हैं दोनों के मन में एक दूसरे के लिए प्यार, रेस्पेक्ट और एमोशन, फीलिंग, सब कुछ है तो अच्छे में देख पा रही हूं कि आपके पाटने को ऐसा लगा है कि यस यह मेरा बहुत ही सक्सेस्फुल रिलेशन्शिप है इसमें मैं आगे बढ़ सकता हूं या तो यहाँ पर मैं कॉंटेक्ट कार्ड से मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि कुछ ऐसा कमिट्मेंट वाली बात आप दोनों की बीच में हो सकती है आपके पार्टनर आपसे यह एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप जो भी है तुम उससे बात करो, तुमारी फिलिंग्स को एक्स कि उन्हें लगे कि यस फ्यूचर में भी मैं तुम्हारी साथ हूँ, कमिट्मेंट है, फ्यूचर में हम दोनों एक दूसरे के साथ रहने वाले हैं, मतलब वो आपका साथ चाहते हैं, अभी तक, मतलब जितना भी टाइम आपके रिलेशन्शिप को हुआ है, उसमें उन्हों करने फिर कोई बात नहीं हम move on कर लेंगे, तो वो ऐसा नहीं जाएंगे, अप्रिल मन्त में वो आपसे clearly बात करने वाले हैं, कि जो भी बताओ, क्योंकि मैं तुम्हें लेकर बहुत ज़्यादा serious हूँ, और आगे तुम मेरे साथ कैसे रहना जाते हो future में, तो उसकी बात हम अभी कर लेते हैं, तो ऐसी energy आपके partner की यहाँ पर मुझे नजर आ रही है, वो अपनी emotions, अपनी feelings आपके साथ share जरूर करेंगे, थोड़ा सा sad मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हैं, वो इसकी नजर आ रहे हैं, because आप से वो expect करते हैं कि आप भी आपके दिल में क्या चल रहा ह उनसे सारी बाते share करें, तो जब आप दौनों एक दूसरे से अपनी बाते share करेंगे, तब आगे क्या commitment रहता है, वो अब हम दिखने वाले हैं, करक राशी का अपरिल मन्त कैसा रहने वाला है, करक राशी अपरिल मन्त कैसा जाने वाला है, लव रिलेशन के लिए, कर दो कर दोlleब आप चाँपर एक अपरिलेशन के लिए याले हैं, कि तो चाते हैं, प्रया है, वो प्रोड़ि एक रिलेशन के वाला है, तो आप रहाँए। कि अपरिल मंद की एनरजी सेम यहां पर यही दिखा रही है कि कुछ जो भी अभी चाप करिश्टा चल रहा है उसमें बदलाव आएंगे अब वो बदलाव किस तरह से आएंगे कि आपके पार्टनर के पार्टनर जो आपको लेकर बहुत ज़्यादा एमोशनल है और वो आपके साथ अपना फ्यूचर देखते हैं लेकिन कहीं ने कहीं आप उनको लेकर शौर नहीं हो जहां तक मैं देख अपको ऐसा लग रहा है कि नहीं पता कि future क्या रहने वाला है आपके partner का ध्यान आपके अपके उपर पूरी तरह से वह आप पे पूरी तरह से focus किये men हैं हो सकते हैं, वो थोड़ा सा flirty nature हो सकते हैं थोड़ा सा आपको ऐसा लगता है कि कहीं बदल तो नहीं जाएगा person एya न पार्टनर जो है अब वो डिमांड कर सकते हैं कि मुझे इसमें एक स्टैबिलिटी चाहिए जो उनके मन का डर है कि कहीं वो आपको खो न दे वो आपको क्लियर करना पड़ेगा यहां पर तावर का काड है तो यह मतलब आपको ऐसा लग सकता है कि कहीं ऐसा ना हो कि फ्यूचर में move on करना पड़े तो यह जो आपके पार्टनर का डर है उसको आपको विश्वास में बदलना पड़ेगा आपको उसमें चिंजेस लाने पड़ेंगे आपको बताना पड़ेगा कि नहीं मैं धोका नहीं देने वाला हूँ यह नहीं देने वाली हूँ मैं तुमारे साथ ही रहने वाला हूँ चाहे कैसी भी situation आ जाए मैं यहां से कहीं और नहीं जाने वाला हूँ तो करकराशिया पर जो मुझे दिख रहा है आप उन्हें commitment देने वाले हो अप्रिल मंत में आप उन्हें बताने वाले हो कि नहीं यह रिष्टा जो है वो जुड़ावा ही रहने वाला है हो सकता है कि आप family agree ना हो या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसी situations हो सकती है जिसकी वज़े से हमारा इरिष्टा शादी तक पहुचने में थोड़ा time ले ले लेकिन आप उनसे यही promise कर रहे हो कि नहीं मैं तुमारे साथ हूँ और हमेशा चाहे कैसी भी situation हो तुमारे सब family या हमारे समाज यह सब angry नहीं करेगा तो नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा अगर आप अपनी बात पर रहे तो धीरे धीरे में यहां पर देख पा रहे हूँ कि सब लोग आपके favor में आते रहेंगे थोड़ा सा मुझे यहां पर यह भी लग रहा है कि आप दोनों को जो ची सब किसाथ clear नहीं किये तो उसको clear कर लेना चाहिए और जो भी बात है उसको आप share करेंगे एक दूसरे से तो ज़्यादा बेटर रहेगा queen of sword outcome में आया है और king of cups तो again यह दिखाता है कि yes आपके जो partner है वो आपको थोड़ा सा आप sorry आप आपके partner को dominate करते हैं आप आपके partner के control करके रखना चाहते हैं और कुछ ही बाते ऐसी होती है जो आप इस तरह कह देते हैं जो उनको बहुत ज़्यादा hurt कर जाती है तो सा अपनी बातों पर ध्यान दें आने वाले जो next months है एपरिल के बाद में एपरिल में थोड़ा कुछ ऐसी बात ना कहें जिससे कि उनका उनको hurt हो क्योंकि यहां पर strongly मझे दिख रहा है कि आपकी जो energy होगी वो थोड़ा ऐसी होगी कि आप आपके partner से बहुत कुछ बिना करें तो ऐसा ना करें क्योंकि आपके partner really आपको बहुत जादा पसंद करते हैं प्यार करते हैं वो आपसे connect रहना चाते हैं और अब वो इस energy में है कि आपके साथ stability भी चाते हैं जो कि अपरिल मन्त में मुझे यहां पर नजर आ रही है तो कोशिश करें कि इस रिष्टे को अ guidance अपरिल मन्त के लिए करक राशी के लिए करक राशी के लिए क्या guidance है देखते हैं मिस्टिस्म सॉलमेट अपने आपी दो कर रहे हैं और आउटकम ले ले लेते हैं ठीक है रिकवरी कम्प्लीशन और ग्रिप ओके देखिए आप दौनों के बीच में जो भी issues हैं जो भी problem है जैसा कि मैंने पहले भी बोला कि एक दूसरे से सारी बाते शेर नहीं किवी है कुछ चीज़ ऐसी है कुछ बाते ऐसी है जो छुपी हुई है जो आप एक दूसरे को नहीं बता रहे हो और शायद किसमत पे छोड़ दिया है कि जो भी होगा वो देखा जाएगा तो यहां करकराश ही आपको कहा जा रहा है कि किसी के दिल के साथ मत खेलो किसी को इतना पेन मत दो कि बहुत जादा तकलीफ हो जाए उसकी recovery होना मुश्किल हो जाए रिष्टा ही complete हो जाए लेकिन आप कुछ बोल ना पाएं तो ऐसा ना करें आपके मन में अगर कोई भी ऐसी बात है जो आपको लगता है आपके पार्टनर का जानना बहुत जरूरी है तो उसे जरूर से कह दे और भगवान पे विश्वास रखे जो भी आपके साथ होगा वो बैस्ट होगा अगर वो आपके सॉल्मेट है तो वो सब्सक्राइगी चुछ चीज़े जो इनकंप्लीट हो सकता है कुछ पास्ट हो सकता है आपका जिसके बारे में आप उन्हें बताना चाहते हो या फिर अपने फैमिली का कुछ ऐसा इस इसी इस आप करना चाहते हो तो आपको डेफिनेट्ले नसे बात करनी चाहिए और इस को यहीं पर ही क्लियर करना चाहिए बहुत जादा मिस्टीरियस बनने से क्या होता है ना कि जब वो बाते सामने आती है तो बहुत जादा हर्ट भी हो जाता है तो कोशिश करें कि आपकी वज़े से किसी को हर्ट ना हो अपनी किसमत पर पूरा विश्वास रखे जो आपका सॉ पार्टनर करकराशी की लाइफ में क्यों आए हैं करकराशी की पार्टनर आपकी जो पार्टनर है मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पर कि कहीं न कहीं वो जानते हैं कि आप बहुत ज़्यादा बच्पना है थोड़ा इमिच्वास कर लेते हैं बहुत ही जल्दी किसी के साथ मिक्स हो जाते हैं और मैं यह कहूंगी कि आपको बहुत जल्दी जदा टा आपको विश्वास हो जाता है कि यह बंद यह बंदी तो बिल्कुंश सही है और इस पर विश्वास किया जा सकता है बहुत ही आपको आपकी लाइफ में चीज़े बहुत मुश्किल से मिली होगी लेकिन आप लोगों की हेल्प बहुत ज़ादा करते हैं बहुत ही helping नेचर भी आपका यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो कहीं न कहीं अगर मैं यह देख रही हूँ कि आपके पार्टनर जो है वो आपको सिखाने आएं कि लोग आपका फाइदा उठा रहे हैं उससे बचने की कोशिश करो वो आपको उन नेगेटिव एनरजी आपके सराउंडिंग जो नेगेटिव लोग है जो आपको सिर्फ बेनेफिट की जैसे काम में ले रहे हैं उनसे आपको आईना दिखाने आएं हैं आपको समझाने आएं कि देखो हर किसी पर विश्वास मत करो हर किसी की बातों में मत आ जाओ और फिर खुद परिशार होते हो और अपना काम नहीं कर पाते हो तो वो आपको एक्चुल इस्तुति आपकी दिखाने के लिए आए है आपकी लाइफ में आपको स्ट्रॉंग बनाने के लिए आए हैं आपको करेज देने के लिए आए हैं और मैं यह कहूंगी कि अगर वो आपकी लाइफ में फूचर में भी रहते हैं तो कहीं न क आपको successful बनाने के लिए है, strong बनाने के लिए है और लोगों में छुपे हुए सच को जान पाएं आप ऐसा बनाने के लिए आपके पास में आई है, तो बहुत ही beautiful reading यहाँ पर है और बहुत ही beautiful person के साथ आप connect भी है, चलिए देखते है astrology card क्या कहते हैं आपके लिए, astrology card क्या कहत आपके लिए, the 12th house, बहुत बड़े cards है, चलिए इस तरह निकालते हैं, 6th and 12th house, ओके दोनों ही area में मुझे यहाँ पर लगता है, चलिए पहले 6th house लेते है, 6th house कहता है कि अपने health पर focus करो, अपनी health का धियान रखो, और यहाँ पर भी यही चीज़ दिखाय जाती है कि महनत करने की आपको जरूरत है, खुद पर, खुद पर कैसे अपने behavior पर, जैसा कि कहा जाता है कि लोगों की वज़े से खुद का नुकसान ना करें, लोगों की वज़े से, उनकी बातों की वज़े से stress में ना आए, अपने health पर focus करें, और अपना, मतलब self love करना सीखे, मैं क कि self love करना जरूर सीखे, 12th house, 12th house जो है, overwhelming you yield to a greater cause of power, yes, 12th house जो है, वो कहता है कि meditate करो, आप अपने अंदर कर राशी वैसे भी चंद्रमा को मतलब की, चंद्रमा की राशी है, जो कि कहती है कि आप बहुत intuitive है, आप अपने दिल की सुनोगे न, तो आप बहुत successful बन सकते हो, त थोड़ा अगर आप meditation स्टार्ट करते हो, तो आप देखोगे कि आपको अपने रस्तिक खुद दिखने लग गया है, आपको सही मागदशन मिलने लग गया है, आपको किसी से पूछने की जरूरत नहीं, किसी से guidance लेने की जरूरत नहीं, आप खुद अपने आपको बहुत अ मैसेस देना चाते हैं, करक राशी के partner उने क्या मैसेस देना चाते हैं, करक राशी के partner उने क्या मैसेस देना चाते हैं, let go of control issue, देखी मैंने कहा न, आप controlling बनते जाओगे अपरिल मन्त में थोड़ा, तो थोड़ा control करना बंद करें, बहुत ज़ादा control करने से कोई भी इंसान साथ में नहीं रहता है reconciliation तो yes अगर आपका break up था जगड़ा था कुछ भी था तो वो फिर से बाचित होने वाली है reconciliation होने वाला है आपके partner चाहते हैं आपके पास आना wedding मैंने कहा आपके partner चाहेंगे कि commitment दो बहुत हो गया अभी मुझे इस तरह नहीं रहना है heart to heart connection फिल करते हैं so कोशिश करें कि अगर आपके दिल में भी कुछ भी है तो उसको share जरूर करें forgiving and learning yes जो past में कोई भी किसी की रिष्टे में होता है तो उससे अगर learn करके experience करके अगर आगे बढ़ते हैं उस रिष्टे को बहतर बनाते हैं तो ज़्यादा अच्छा होगा यहां आपके partner यह कहना चाहते हैं कि reconciliation करते हैं फिर से हम जो भी हमारे बीच में हुआ है उसको माफ करके कुछ सीखते हैं एक दूसरे पर control नहीं करेंगे शादी करेंगे क्योंकि हमारा जो रिष्टा है वो दिल से दिल का रिष्टा है ठीके करकराशी यह थी आपके reading अप्रिल मंत के लिए अगर reading पसल आईए तो वीडियो को like, share, subscribe करना ना भूले और bell icon भी प्रेस करें ताकि जब भी मेरी नई री वीडियो आती है तो उसका पहला message आप तक आ सके Thank you so much